दोस्तों, अगर आपके पास नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की तरफ से ये मैसेज आया है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो में हम जानेंगे कि इस एसएमएस का क्या मतलब है। सो लेट्स बिगिन. चलिए जानते हैं इस एसएमएस का क्या मतलब है। दोस्तों, यहाँ आपका पैन कार्ड नंबर बताया हुआ है। यहाँ आगे बताया हुआ है कि आपने फ्यूचर एंड ऑप्शंस में 18 अप्रैल 2023 को जो ट्रेड ली थी उन सब ट्रेड्स की ट्रेड वैल्यू यहाँ बताई हुई है, जो कि एक लाख तीन हज़ार अठहत्तर रुपये पिचहत्तर पैसे है। चलिए जानते हैं traded value किसे बोलते हैं। जब क्वांटिटी को प्राइस से मल्टीप्लाई किया जाता है तो traded value मिलती है। चलिए इसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं। मान लीजिए आपने 25 क्वांटिटी 150 की प्राइस पर बाई की है और 25 क्वांटिटी को 160 की प्राइस में सेल कर दिया है, तो यहाँ traded value सैंतीस सौ पचास प्लस चार हज़ार दोनों है, मतलब कि सतहत्तर सौ पचास यहाँ traded value होगी। ट्रेड्स की पूरी डिटेल आप अपनी रजिस्टर्ड मेल आईडी पर चेक कर सकते हो। जब आप अपनी मेल आईडी को ओपन करोगे तो आपको एनएसई डायरेक्ट का यह मेल दिखाई देगा। जब आप इस मेल को ओपन करोगे तो यह नीचे लास्ट में आपको अटैच की हुई पीडीएफ फाइल मिलेगी। इस पीडीएफ फाइल का पासवर्ड आपका पैन कार्ड नंबर होगा। जब आप पीडीएफ फाइल को ओपन करोगे तो यह आपको सारी डिटेल्स हो जाएगी जिसे आप रीड कर सकते हैं। आगे बताया हुआ है ज़्यादा जानकारी के लिए आप ब्रोकर से कांटेक्ट कर सकते हो। दोस्तों, अगर आप स्टॉक्स बाई सेल करते हो तो यहाँ CM मतलब क्लियरिंग मेंबर का अमाउंट दिखाई देगा, मतलब कि आपने जितने अमाउंट के शेयर्स बाई सेल किए हैं वो traded value यहाँ दिखाई देगी और फ्यूचर एंड ऑप्शंस ट्रेड की traded value एफओ के आगे मिलेगी। दोस्तों, अगर आपको इस वीडियो में दी गई जानकारी हेल्पफुल लगी हो तो इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। अगर आपको Stock Market से रिलेटेड कोई डाउट हो तो आप हमारा Wealth pool का टेलीग्राम ग्रुप फ्री ज्वाइन कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। ऐसी और नॉलेजेबल और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए Wealth pool चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिए। Thanks for watching.